हेलो एवरीवन, आज के इस लेक्चर में हम selection of fabric for different garments इस टॉपिक पर ही डिस्कस करेंगे। इसमें आज हम क्लोथ्स फॉर चिल्ड्रन अर्थात शिशुओं के वस्त्रों के बारे में डिस्कस करेंगे कि छोटे बच्चों के कपड़े खरीदते टाइम क्या ध्यान रखना चाहिए, किस प्रकार के कपड़े बच्चों को पहनाने चाहिए। देखिए, जो छोटे बच्चे होते हैं इनके लिए सबसे अच्छा कपड़ा कॉटन का माना जाता है, क्योंकि जो सूती कपड़ा होता है वो कोमल, हल्का, मुलायम और नरम होता है, जो कि छोटे बच्चों की जो कोमल त्वचा होती है उसके लिए सबसे अच्छा होता है और उसको कंफर्टेबल फील करवाते हैं। जो सूती कपड़ा होता है इसमें पसीना सोखने की अर्थात अब्जॉर्बेंसी पावर जो होती है वो बहुत अच्छी होती है, इसलिए ये कपड़े पसीने को सोख करके त्वचा को चिपचिपा होने से भी बचाते हैं, जिससे छोटे बच्चे जो होते हैं वो कंफर्टेबल फील करते हैं। क्योंकि छोटे बच्चे पूरे दिन एक्टिव रहते हैं, खेलते रहते हैं, तो उन्हें पसीना बहुत ज़्यादा होता है और साथ ही ये बच्चे अपने कपड़े भी बहुत ज़्यादा गंदे करते हैं, इसलिए एक दिन में कई बार बच्चों के कपड़ों को बदलना पड़ता है। और एक बार जो कप चेंज किया हुआ कपड़ा होता है आप उसको बिना धुला नहीं पहना सकते, तो आप आपको उन्हें बार बार वॉश करने की भी ज़रूरत पड़ती है। तो इसलिए बच्चों के कपड़े ऐसे होने चाहिए जो जिनकी अब्जॉर्बेंसी पावर अच्छी हो, साथ ही साथ वे आसानी से धुल जाने वाले और इजीली ड्राई हो जाने वाले होने चाहिए। इनमें जो लगी हुई धूल कण, मिट्टी, मैल हो वो भी जल्दी से साफ़ हो जानी चाहिए। ऐसे कपड़े चुनने चाहिए बच्चों के लिए। शिशुओं को कभी भी रेशमी कपड़े या जो सिंथेटिक फैब्रिक से बना हुआ जो ड्रेस होता है ऐसा नहीं पहनाना चाहिए, क्योंकि इन रेशों के अंतर्गत ना तो पसीना सोखने की क्षमता होती है और साथ ही साथ ये स्टैटिक चार्ज भी प्रोड्यूस करते हैं, जिसकी वजह से जो त्वचा चिपचिपी हो जाती है, बहुत गर्मी लगती है और जो एयर होती है वो कपड़े से बॉडी तक पास नहीं हो पाती है। इसीलिए बच्चों की जो स्किन होती है उस पर रैशेस हो जाना, रेडनेस हो जाना, घाव हो जाना देखे जाते हैं। जो छोटे बच्चे होते हैं इनके कपड़े बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं होने चाहिए। बहुत जो साधारण दाम के कपड़े आते हैं वो कंफर्टेबल और सुविधाजनक कपड़े बच्चों को पहनाने चाहिए, क्योंकि बच्चों का बहुत ही तेज़ी से विकास होता है, उनकी लंबाई और चौड़ाई बहुत जल्दी जल्दी बढ़ती है, इसलिए बच्चों के कपड़े बहुत जल्दी छोटे भी हो जाते हैं। बच्चों को बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े नहीं पहनाने चाहिए या बहुत छोटे-छोटे कपड़े नहीं पहनाने चाहिए, क्योंकि बच्चे बढ़वार उम्र में होते हैं तो वो बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, तो वो खेलना कूदना दौड़ना भागना करते हैं, जिसकी वजह से अगर टाइट कपड़ा पहनाओगे ना तो बच्चा अच्छे से अपनी एक्टिविटी नहीं कर पाएगा या चल फिर नहीं पाएगा। तो इस वजह से बच्चों की जो बढ़वार होती है उसमें भी कई सारी प्रॉब्लम्स अराइज होने लगती हैं।
बच्चों को बहुत ज़्यादा सजावट वाले कपड़े या बहुत ही एक्स्ट्रा डेकोरेटिव जो कपड़े होते हैं, ऐसे कपड़ों का उपयोग नहीं करना चाहिए। जैसे कि बड़े बड़े बटन्स लगे हों, पॉकेट्स हों, चौड़ी चौड़ी फ्रिल्स हों, इस टाइप के जो कपड़े होते हैं बच्चे इनसे बहुत जल्दी परेशान होने लगते हैं, ठीक है। और साथ ही ये कई बार बहुत कसे हुए और बहुत ही फिटिंग के होते हैं जिससे बच्चे खेल भी नहीं पाते हैं और गर्मी के मौसम में तो बच्चे इन्हें बिल्कुल भी नहीं पहन पाते, तो बच्चे बहुत चिड़चिड़े हो जाते हैं, रोने लगते हैं। इसलिए बच और इस तरीके से अगर आप बार बार बच्चों के साथ बच्चों को इसी प्रकार के कपड़े पहनाए पहनाएँगे तो उनका शारीरिक और मानसिक विकास में बाधा बढ़ती है। छोटे बच्चों के लिए जब हम कपड़ों का चयन करते हैं तो उस टाइम पे कलर, प्रिंट्स, मोटिव्स के ऊपर ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है। जैसा बच्चों का नेचर होता है, जैसे बहुत चंचल स्वभाव के बच्चे होते हैं तो इनको इसी प्रकार के कपड़े पहनाने चाहिए। बच्चों के कपड़ों का रंग चटक कलर के होने चाहिए, दिखने में सुंदर आकर्षक होने चाहिए और साथ ही डिज़ाइंस जो होते हैं वो बच्चों के अकॉर्डिंग होने चाहिए। कभी कभी जो छोटे बच्चे होते हैं ना, उनको ऐसे अजीबोगरीब कलर के या मतलब बिल्कुल जो पुराने से कपड़े होते हैं वो नहीं पहनाने चाहिए। बच्चों को जो वार्म कलर्स होते हैं और जो ब्राइट कलर्स होते हैं उनके साथ साथ आप लाइट और जो कूल कलर्स होते हैं उस कलर के कपड़े भी पहना सकते हैं। जो जो कूल कलर्स होते हैं ये बच्चों के ऊपर बहुत अच्छे लगते हैं। साथ ही साथ जैसे कि छोटे छोटे कॉलर्स हैं, पॉकेट्स हैं, इससे बना हुआ कपड़ा जो होता है वो और ज़्यादा सुंदर लगता है। जो बच्चों के कपड़े होते हैं उसके ऊपर छोटे छोटे मोटिव्स और प्रिंट्स होनी चाहिए और साथ ही ब्राइट कलर्स होने चाहिए, वो बच्चों के ऊपर दिखने में ज़्यादा सुंदर लगते हैं। जो बड़े बड़े प्रिंट्स वाले कपड़े होते हैं वो बच्चों के ऊपर ज़्यादा अच्छे नहीं लगते हैं क्योंकि बच्चों का साइज़ छोटा होता है और जब उसके ऊपर बड़ा प्रिंट वाला कपड़ा पहनाएँगे तो वो बच्चों के ऊपर शोभता नहीं है। बच्चों के लिए जैसे आड़ी और खड़ी रेखाओं वाले जो कपड़े होते हैं उनका प्रयोग किया जा सकता है। जब हम बच्चों के लिए कपड़ा खरीदते हैं तो कलर फास्टनेस को जांचना बहुत ज़रूरी होता है। जो रंग है वो धुलाई, धूप, प्रकाश, पसीने इन सब की दृष्टि से पक्का होना चाहिए क्योंकि अगर एक दो वॉश के बाद में अगर कपड़े का कलर लाइट पड़ जाता है, निकल जाता है निकल जाता है या फैड हो जाता है तो जिसकी वो कपड़ा ख़राब हो जाएगा, न तो बच्चा उसे पहनना पसंद करेगा और अगर आप ज़बरदस्ती उसे पहनाओगे तो वो उस पर पहनने के बाद देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए बच्चों का कपड़ा हमेशा देख करके ही या जांच परख करके ही ख़रीदना चाहिए। जब हम बच्चों के लिए कपड़े ख़रीदते हैं तो उसमें हमें कुछ मेन इंपॉर्टेंट बातों का ध्यान रखना चाहिए। वो है जैसे बच्चों के जो कपड़े होते हैं वो हल्के होने चाहिए, कोमल, मुलायम और नरम सूती के कपड़े होने चाहिए। जब बच्चे बहुत छोटे होते हैं तो हम उनके लिए वॉयल के कपड़े खरीद सकते हैं या होजरी के जो पतला होजरी का कपड़ा आता है या प्योर कॉटन आता है वो आप खरीद के पहना सकते हो।
कपड़े के अंदर भरपूर मजबूती होनी चाहिए, टिकाऊपन और अवशोषकता होनी चाहिए, क्योंकि बच्चे अब जैसे जैसे बड़े होने लगते हैं वो घुटनों के बल चलने लगते हैं, तो जिससे कि बार बार उनके घुटनों पर, घुटनों की जगह जो कपड़ा रहता है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन पड़ता है, तो वहाँ से कपड़ा फटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। साथ ही बच्चे बहुत एक्टिव होते हैं, पूरा दिन पसीना होता है उनको, तो कपड़े में जो अब्जॉर्बेंसी पावर होती है वो अच्छी होनी ज़रूरी है। अगला है स्थैतिक विद्युत प्रभार नहीं बनना चाहिए, मीन्स इलेक्ट्रिक फोर्स जो बनता है कपड़े के ऊपर वो नहीं होना चाहिए, इलेक्ट्रिक चार्ज। त्वचा के लिए ये सुखद और आरामदायक हो, अर्थात कंफर्टेबल लगने चाहिए बच्चों को। ये बच्चों के कपड़े आसानी से धुल सकने वाले होने चाहिए ताकि इसके ऊपर धूल, गंदगी या तेल, ग्रीस जो लगा हुआ वो इजीली हट जाए। बच्चों के कपड़ों की जो बुनाई होती है वो कॉम्पैक्ट होनी चाहिए, पास पास सटी हुई होनी चाहिए। अगर आप जिरजिरा कपड़ा बच्चों के लिए ख़रीद के पहनाएँगे बच्चों को तो बहुत जल्दी ख़राब हो जाने के साथ साथ बहुत जल्दी फट भी जाएगा। जो कपड़े होते हैं बच्चों के वो फास्ट कलर्स हों, वार्म कलर्स के होने चाहिए, ठीक है। और कभी-कभी आप जो कूल कलर्स होते हैं इनका भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही छोटे प्रिंट्स, पॉकेट्स, कॉलर्स लगे हुए हों ताकि वो देखने में सुंदर लगते हैं। छोटे-छोटे मोटिव्स वाले कपड़े बच्चों को पहनाने चाहिए। छोटे फ्लावर प्रिंट के कपड़े बच्चों के ऊपर बहुत सुंदर लगते हैं। कपड़ों का जो कलर होता है वो धूप, धुलाई से, प्रकाश और वर्षा से, इन सबसे अप्रभावित होना चाहिए। बच्चों के कपड़े थोड़े से ढीले होने चाहिए ताकि बच्चे जब बॉडी का मूवमेंट करते हैं तो वो आसानी से हो सकता है और टाइट फिटिंग वाला जो कपड़ा होता है बच्चा उसके अंदर इजीली मूव नहीं कर पाता है। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे clothes for school going children. जो स्कूल जाने वाले बच्चे होते हैं उनके लिए हमारे को कपड़े खरीदते टाइम क्या चीज़ों का ध्यान रखना है। देखिए, क्योंकि बच्चों का जो संपूर्ण व्यक्तित्व होता है वो कपड़ों से ही इफ़ेक्ट होता है, या इसीलिए बच्चों के लिए जब हम कपड़ा खरीदते हैं तो हमको उसके ऊपर बहुत ध्यान देना ज़रूरी है कि वो बच्चों के ऊपर कैसा लगेगा। देखिए, क्योंकि स्कूल गोइंग जो चिल्ड्रन होते हैं इनका शारीरिक विकास बहुत तेज़ी से होता है और ये खेल कूद की बहुत तरीके की अलग-अलग टाइप की एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं, जैसे दौड़ना, भागना, कूदना, कई बार गिरते पड़ते भी हैं, कई बार जैसे बस में चढ़ना उतरना होता है जिसकी वजह से भी इनके कपड़ों पे फ्रिक्शन पड़ता है, कभी कोई कपड़ा खिंच भी जाता है, तो इसलिए भी कोई एक्टिविटीज़ करते टाइम बहुत सारे जो कपड़े होते हैं वो बहुत सारी चीज़ों का सामना करते हैं, इसलिए कपड़े बहुत जल्दी फट जाते हैं। तो कपड़ों का चयन करते टाइम मजबूती पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है कि कपड़ा एकदम कॉम्पैक्ट हो और मजबूत होना चाहिए। जो कपड़े की रचना होती है वो सघन होनी चाहिए, अर्थात कॉम्पैक्ट होना चाहिए। ताने और बाने के जो धागे होते हैं वो सभी जगहों से एक समान होने चाहिए, अर्थात कपड़ा कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं होना चाहिए।
जो कॉम्पैक्ट वीविंग वाले जो fabrics होते हैं, ये वॉशिंग के बाद में श्रिंक नहीं होते हैं, इसलिए ये देख करके हमको ख़रीदना चाहिए। और जो कपड़े ऐसे होते हैं कि जो धुलने के बाद सिकुड़ जाते हैं, वो कपड़ा छोटा हो जाएगा। और छोटा अगर कप, बच्चा कपड़ा अगर आप बच्चे को पहनाएँगे तो वो उसकी बॉडी के ऊपर कस जाएगा या बहुत ज़्यादा फिट हो जाएगा, जिसकी वजह से बच्चे जो होते हैं वो बहुत बेचैन हो जाते हैं और अपनी एक्टिविटीज़ नहीं कर पाते हैं, जैसे खेल नहीं पाते हैं या कोई भी कार्य नहीं कर पाते हैं। अब बच्चे चिड़चिड़े हो जाएँगे, गुस्सा होने लगेंगे, रोने लगेंगे। इसलिए हमेशा बच्चों को ढीले ढीले कपड़े पहनाने चाहिए और उनकी पर्सनालिटी के अकॉर्डिंग कलर कॉम्बिनेशन को ध्यान रख के पहनाना चाहिए। छोटे लड़के और लड़कियों के लिए जब हम कपड़ों का चयन करते हैं तो उस टाइम पर रंग, नमूने और जो प्रिंट्स होती है उसके ऊपर ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है। कलर फास्टनेस का ध्यान रखना चाहिए ताकि बार बार वॉशिंग से कपड़ा धुंधला ना पड़े या उसका रंग फीका ना पड़े, क्योंकि अगर धुंधले या बदरंग कपड़ा किसी को पसंद नहीं आता, आप बच्चों को पहनाओगे तो उसकी जो पर्सनालिटी होती है वो भी उससे अफेक्ट हो जाएगी। बच्चों के स्वभाव से और बच्चों का जो स्वयं का या त्वचा का जो रंग है अर्थात स्किन टोन होता है उससे मैच करता हुआ बच्चों को कपड़ा पहनाना चाहिए। जो फास्ट कलर्स होते हैं या वार्म कलर्स होते हैं, जैसे कि रेड है, येलो है, ऑरेंज है, ये प्रसन्नता, हर्ष, उल्लास का और उमंग के सूचक होते हैं। तो ये बच्चों के लिए बहुत परफेक्ट होते हैं और उनके ऊपर बहुत सुंदर लगते हैं। इसी के साथ आप जैसे कि लाइट कलर्स या कूल कलर्स ले सकते हैं, तो जो अगर डार्क कलर का बेस है तो उसके ऊपर लाइट कलर के मोटिव्स या प्रिंट्स होती है वो सुंदर लगती है, और अगर लाइट कलर का कपड़ा है तो उसके ऊपर वार्म कलर्स के प्रिंट्स या जो मोटिव्स होते हैं वो सुंदर दिखाई देते हैं। आजकल मार्केट में बच्चों के लिए बहुत ही सुंदर सुंदर कपड़े अवेलेबल होते हैं और बहुत सारी चॉइसेस होती हैं। जो बच्चों के कपड़े होते हैं ये बहुत जल्दी गंदे कर देते हैं, जिसकी वजह से इनको बार बार वॉश करना पड़ता है। तो बच्चों के कपड़ा ऐसा होना चाहिए जो इजीली वॉशेबल हो, और सादे और साधारण वस्त्र जो होते हैं वो उनके लिए डेली रूटीन के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहते हैं। इसलिए हमेशा जो सिंपल वीविंग वाला जो कपड़ा होता है जिसमें एक वेफ्ट और एक वॉप यार्न का यूज़ किया जाता है, ऐसा कपड़ा ख़रीदना चाहिए जो कि रगड़ और घिसावट सहन आराम से कर सकता है और जल्दी साफ़ भी हो जाता है। इन कपड़ों को वॉश करने के लिए बहुत ज़्यादा महँगे जो डिटर्जेंट्स होते हैं या वॉशिंग मटेरियल होता है उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। बच्चों के जब हम कपड़े तैयार करते हैं या अगर आप कोई कपड़ा स्टिच करवाते हो तो नाप से थोड़ा सा बड़ा स्टिच करवाना चाहिए, या मार्केट से ख़रीदते तब भी एक साइज़ थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, ताकि क्योंकि बच्चे बहुत जल्दी बड़े हो जाते हैं तो क्योंकि कपड़ा जल्दी छोटा ना हो जाए इसके लिए आप उसकी जो सिलाई होती है या फिटिंग होती है उसको थोड़ा सा खोल करके वापस ईज़ दे सकते हैं।
बच्चों के लिए जब हम कपड़ा चूज़ करते हैं तो कलर फास्टनेस को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी होता है। जैसे बच्चों की स्कूल ड्रेस होती है, घर के कपड़े होते हैं तो बच्चे एक दिन में लगभग तीन से चार ड्रेसेस चेंज करते ही हैं। क्योंकि अगर बार बार वॉशिंग होगी तो कपड़ा दिखने में बदरंग दिखने लगेगा, धुंधला ख़राब दिखने लगेगा तो बच्चे उसे पहनना पसंद नहीं करेंगे। इससे पैसा भी बर्बाद होता है और साथ ही साथ उसका उपयोग भी नहीं होता है। और अगर कोई बच्चा इस प्रकार का कपड़ा पहनता है तो उसमें हीन भावनाएँ, कुंठाएँ आने लगती है, जिससे वो चिड़चिड़े हो जाते हैं और उनका ऑलराउंड डेवलपमेंट अफेक्ट होने लगता है। बच्चों के लिए जो हम कपड़े लेते हैं वो मौसम के अकॉर्डिंग होने चाहिए। जैसे कि अगर आप विंटर्स के लिए लेते हैं तो लाइट कलर्स के पतले कपड़े होने चाहिए। अगर आप जो सर्दियों के मौसम के लिए लेते हैं थोड़ा सा मोटा फैब्रिक होना चाहिए, वुलन आपको फैब्रिक बनाना चाहिए, साथ ही बारिश के मौसम के लिए अलग। तो इस प्रकार से हमें कपड़ों का ध्यान रखना चाहिए मौसम के अनुसार। जब हम बच्चों का कपड़ा ख़रीदते हैं तो उसमें हमें कुछ मेन पॉइंट्स को ध्यान में रखना चाहिए, जिसमें पहला है कपड़ा मजबूत हो और इसकी जो वीविंग होती है वो कॉम्पैक्ट होनी चाहिए। साथ ही जो वॉप और वेफ्ट यार्न हो वो बिल्कुल समसमान, अर्थात इनका जो इवन थ्रेड काउंट होना चाहिए। ये जो धागे होते हैं ये कहीं से भी डिफेक्टिव या टूटे हुए नहीं होने चाहिए, अर्थात एक समान रचना कपड़े की होनी चाहिए। कपड़े बच्चों के हल्के, मुलायम और कोमल सूती कपड़े के होने चाहिए, क्योंकि कभी-कभी वैसे जो मिश्रित रेशों से बने हुए जो कपड़े होते हैं, अर्थात मिक्स्ड फाइबर्स वाले कपड़े होते हैं, ये भी बच्चों के लिए अच्छे रहते हैं। कुछ वार्म कलर्स, ब्राइट कलर्स का भी बच्चों के लिए यूज़ किया जाता है, जिससे कि बच्चों की जो पर्सनालिटी होती है, बच्चों का बालपन बहुत ही निखर करके आता है। जो रोज़मर्रा के पहनने के कपड़े होते हैं बच्चों के, वो साधारण मूल्य के होने चाहिए, लेकिन मजबूत और सुंदर होने चाहिए। बहुत ज़्यादा महंगे कपड़े बच्चों के लिए स्पेशल ओकेजन्स के अकॉर्डिंग ही हमको ख़रीदने चाहिए। बुनाई कपड़ों की ऐसी होनी चाहिए या इतनी कॉम्पैक्ट होनी चाहिए कि उसके ऊपर धूल कण या मैल गंदगी होती है वो आसानी से वॉशिंग के बाद निकल जाए। कपड़े में पर्याप्त अवशोषक अवशोषकता होनी चाहिए, अर्थात अब्जॉर्बेंसी पावर अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि इन बच्चों को भी बहुत पसीना होता है, तो पसीना अगर कपड़ा सोख लेता है जिससे कि बच्चे को कंफर्टेबल फील होता है। जो कपड़ों की साफ़ सफाई होती है वो आसान होनी चाहिए। कपड़े थोड़े ढीली फिटिंग के या हल्का सा थोड़ा बड़ा होना चाहिए ताकि वो बच्चों के लिए काफ़ी इजी रहता है। बच्चों के कपड़ों का चुनाव मौसम के हिसाब से करना चाहिए। गर्मी के मौसम के लिए सूती कपड़ा सबसे अच्छा होता है, लेकिन सर्दी के मौसम के लिए जैसे आप ऊनी है, फलालेन या किसी भी और टाइप का कपड़ा चुन सकते हैं। जो कपड़ों का रंग होता है वो धूप, धुलाई, पसीने, प्रकाश के प्रति पक्का होना चाहिए, क्योंकि कच्चा कप, कच्चा रंग हुआ कपड़े का तो वो बहुत ही ज़्यादा जल्दी ख़राब हो जाएगा। अगला हम बात करते हैं clothes for adults. Adults mean जो अर्ली एडल्टहुड में बच्चे होते हैं या किशोरावस्था और किशोरावस्था के जस्ट बाद जो अर्ली एडल्टहुड पीरियड आता है, युवा वर्ग जिसे कहा जाता है, उसके लिए हम कपड़ा खरीदते टाइम हमें क्या ध्यान रखना चाहिए।
देखिए, सबसे जो मुश्किल काम होता है वो युवाओं के लिए कपड़ा ख़रीदना या कपड़ों का चयन होता है, क्योंकि जो युवा वर्ग होते हैं, ये जो प्रचलित परिधान है या जो जो ट्रेडिशनल क्लोथिंग है उससे हट कर के कुछ नया पहनना पसंद करते हैं और जो इनके कपड़े होते हैं वो थोड़े से अनयूजुअल और अलग मोड के होते हैं। ये हमेशा नए नए फैशन को अडॉप्ट करने वाले होते हैं और उसी की तरफ इनका सबसे ज़्यादा झुकाव रहता है। फैशन की अगर बात की जाए तो युवा वर्ग और जो महिलाएँ होती हैं, फीमेल्स, उनके कपड़ों में ही सबसे ज़्यादा परिवर्तन देखा जाता है। जबकि जो पुरुषों के परिधान होते हैं, कपड़े होते हैं, उसमें आपको बहुत ज़्यादा फैशन फैशन में चेंजेस नहीं देखने को मिलेंगे। और ये जो ज़्यादातर चेंजेस है ये सारे वेस्टर्न कल्चर से आए हुए चेंजेस हैं। इसमें उनके कपड़ों के ऊपर जैसे कि जो सजावट होती है, आकृति, आकार, शैली, ये सब बार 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 बदलते रहते हैं। और जो नई शैली के कपड़े होते हैं उसी टाइम पर जो युवा वर्ग होता है वो उसी को पहनना पसंद करता है। अर्थात जो लेटेस्ट ट्रेंड में या फैशन में जो कपड़ा होता है वो उसको सबसे पहले अडॉप्ट करते हैं। और जो युवा वर्ग के जो लोग होते हैं ये अपने कपड़ों को चुनते समय किसी और की दखल अंदाजी या इंटरफेरेंस कभी भी पसंद नहीं करते हैं। उनके कपड़े उनके खुद के अकॉर्डिंग, उनके रंग रूप, आकृति, फैशन के मुताबिक होने चाहिए और अगर नहीं होते हैं तो वे उस कपड़े को पहनना पसंद नहीं करते हैं। लेकिन फिर भी जब बच्चे या जो युवा होते हैं अपने कपड़े खरीदते हैं तो पेरेंट्स को हमेशा उनके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए और बच्चों को मैच्योरिटी सिखानी चाहिए। जो बच्चों के जो कपड़े होते हैं, युवा वर्ग के जो कपड़े होते हैं, वो अपनी सभ्यता और संस्कृति के अनुरूप होने चाहिए, क्योंकि जो परिधान होते हैं, हमारा कपड़ा होता है, ये आपको अट्रैक्टिव बनाता है, सौम्य और शालीन बनाता है और सुंदर बनाने का काम करता है। जो युवा वर्ग है इनके ऊपर सभी कलर के कपड़े अच्छे लगते हैं। जो फास्ट कलर्स या वार्म कलर्स होते हैं या ब्राइट कलर्स होते हैं वो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा सुंदर दिखते हैं। उनके अंदर एक आपको नया ही उमंग, ताजगी, फ्रेशनेस दिखाई देती है, एक अच्छा कॉन्फिडेंस दिखता है। इस प्रकार से जो वार्म और जो ब्राइट कलर्स होते हैं वो गर्ल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं और उनको हमेशा इसी टाइप के कपड़े पहनने चाहिए। बहुत ज़्यादा चटकीले भड़कीले कपड़ों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। जो युवा वर्ग के जो लोग होते हैं उनको उनकी फिगर के अकॉर्डिंग, स्किन टोन, चेहरे के आकार, इनके अकॉर्डिंग परिधानों का चुनाव करना चाहिए ताकि उनकी पर्सनालिटी जो होती है वो और भी अच्छी दिखाई दे। उनकी आयु तथा प्रकृति के अनुरूप उनको जो कपड़े होते हैं वो कोमल, रंगीन, सुंदर, आकर्षक नमूनों वाले चूज़ करने चाहिए।
जो कपड़ा है, इन सभी क्वालिटीज़ के साथ साथ में कंफर्टेबल भी होना चाहिए। जो लंबी लड़कियाँ होती हैं, उनको आड़ी तथा जो आई I mean mean, जो हॉरिजॉन्टल और फ्लोइंग लाइंस होती है वैसे कपड़ा उनको ख़रीदना चाहिए। जबकि जो शॉर्ट हाइटेड गर्ल्स होती हैं उनको हमेशा जो वर्टिकल लाइंस वाले कपड़े होते हैं वो ख़रीदने चाहिए। दुबली पतली और लंबी या मीन्स लंबे फिगर वाली जो लड़कियाँ होती हैं उनको भरे भरे परिधान लेने चाहिए, अर्थात फुलनेस जिन कपड़ों में होती है ऐसे कपड़ा खरीदना चाहिए ताकि जो उनका दुबलापन है वो थोड़ा छिप जाए। जब कपड़ों को अगर हमें फुलनेस क्रिएट करनी है तो आप उसके लिए उसमें फ्रिल्स लगा सकते हो, कॉलर्स, पॉकेट्स लगा सकते हो, उसमें गैदरिंग या चुन्नटें भर सकते हो, लेस या बटन्स का यूज़ किया जा सकता है। जो शॉर्ट हाइटेड और फैट गर्ल्स होती है उनको खड़ी रेखाओं के अर्थात वर्टिकल लाइंस के कपड़े पहनने चाहिए, जिससे कि उनकी लंबाई थोड़ी सी बढ़ कर के दिखती है और चौड़ाई जो होती है शरीर की या विड्थ जो होती है वो थोड़ी कम दिखाई देने लगती है। इसी तरीके से अलग अलग देह आकृति मीन्स फिगर वाले जो लोग होते हैं उनके कपड़ों की बनावट में अंतर होना ज़रूरी होता है ताकि जो उनके शारीरिक दोष होते हैं उनको छिपाया जा सके। साथ ही विशिष्ट गुण या सुंदर अंग होते हैं उन्हें अच्छे से दिखाया जा सकता है या अट्रैक्टिव बनाया जा सकता है। इसीलिए हमेशा युवा वर्ग को अपने कपड़े चुनते समय बहुत ही सूझबूझ के साथ में काम करना चाहिए। देखिए, ज़रूरी नहीं है कि हमेशा जो महंगा कपड़ा होता है वही सबसे अच्छा लगता है। कीमत अगर कपड़े की साधारण है लेकिन अगर उसका चुनाव अच्छे तरीके से किया गया है, कलात्मक तरीके से किया गया है, तो वो भी देखने में बहुत सुंदर लगता है। हमने पहले भी बात करी है कि अगर कपड़ा की जो आकृति होती है, आकार होता है, शैली है या फैशन में चेंज होता है तो सबसे पहले युवा वर्ग और महिलाओं में ही सबसे ज़्यादा परिवर्तन दिखाई देता है। इसलिए क्योंकि ये हमेशा अप टू डेट रहना पसंद करते हैं, सबके सामने ये लेटेस्ट और फैशनेबल दिखना पसंद करते हैं इसलिए। और अगर ऐसा कपड़ा नहीं होगा तो ये उसे न तो पहनते हैं और साथ ही साथ कपड़े के ऊपर जो लगा हुआ पैसा होता है वो भी वेस्ट हो जाता है। इसलिए हमेशा, लेकिन इसी चीज़ के साथ साथ एक इंपॉर्टेंट बात का ध्यान रखना चाहिए कि जो लेटेस्ट फैशन या ट्रेंड है वो आपके ऊपर कैसा लग रहा है, इस बात को ध्यान में रखते हुए हमें उस फैशन ट्रेंड को या क्लोथिंग को अपनाना चाहिए। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि ये फैशन के अनुकूल जो कपड़ा है किसी किसी की पर्सनालिटी या किसी की फ़िगर के ऊपर या किसी व्यक्ति के ऊपर अच्छा नहीं लगता है, तो जिसकी वजह से वो कई बार उपहास के पात्र भी बन जाते हैं। इसलिए हमेशा ऐसे कपड़ों को पहनने से पहले उनको देख परख लेना चाहिए, ध्यान देना चाहिए उनके ऊपर। लेकिन फिर भी युवाओं की रुचि और पसंद को प्राथमिकता देनी चाहिए और इसी तरीके से कपड़ों का चुनाव करना चाहिए।
इस तरह आज के इस लेक्चर में हमने जो छोटे बच्चे होते हैं शिशु, उनकी क्लोथिंग के टाइम हमें क्या ध्यान रखना चाहिए, साथ ही स्कूल गोइंग चिल्ड्रन के लिए क्या ध्यान रखना चाहिए और यूथ के लिए हमको कपड़ा को चूज़ करते टाइम क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, इसके बारे में आज हमने डिस्कस किया। आने वाले कमिंग नेक्स्ट लेक्चर में हम वुमेंस के लिए और मेल मेंबर के लिए यानी कि मैन के लिए कपड़े चूज़ करते टाइम हम क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखेंगे उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इसी के साथ आज का हमारा ये लेक्चर ख़त्म होता है। Thank you.